भारतीय संस्कृति कितनी गहरी संस्कृति रही है। जब पूरी दुनिया जो है वो सभ्यता सीख रही थी, तब आचार्य कौटिल्य ने, जिनको चंद्र जो है वो चाणक्य कहा जाता है, उन्होंने दुनिया की पहला जो है वो इकोनॉमिक Documentary तैयार की थी, जिसे अर्थशास्त्र कहा जाता है। जब पूरी दुनिया में शिक्षा क्या होती है, परंपराएं क्या होती है, तब भारत में तक्षशिला और नालंदा जैसे विश्वविद्यालय थे, जहां पर संसार का सबसे बेहतरीन टीचर स्टूडेंट रेशियो था, जहां प्रॉपर रिसर्च हुआ करती थी। हमारा आर्किटेक्चर, हमारी इकोनॉमी, हमारे जो खोजें थी वो बहुत अद्वितीय हुआ करती थी। ये हमें जो है वो ये बताने आया कि शासन कैसे चलती है, ये ब्रिटिशर्स हमें बताने आए, जिसके अपने पास जो था, जब अगर हम मौर्य काल की बात करें, नंदवंश की बात करें, तो राजा जो है वो पूर्ण गणराज्य के रूप में कार्य करता था, एब्सोल्यूट नहीं हुआ करता था। ये जो कबीलों के रूप में हुआ करते थे यूरोपियंस, और हमारे यहाँ गणराज्य रिपब्लिक हुआ करते थे, राजा एब्सोल्यूट नहीं हुआ करता था। आज भी आप जाकर देखें और पढ़ें तो वहां पर सभा और समितियां हुआ करती थी, यानी राजा को भी सलाह देने वाले होते थे अधिकारी, और राजा सभी जो ऑफिसर्स थे, जो सभा और समिति के हिस्से थे, उनसे वो जो है वो बात करके जो है वो तब अपना डिसीजन लेता था। और ये लोग जो है राजा का जो है विरोध भी कर सकते थे राज्य के हित में, अगर राजा कोई कर गलत लगा रहा है या कुछ गलत कर रहा है तो ये जो है उसका विरोध भी कर सकते थे। तो ऐसी कंडीशन में that means कि अगर शासन व्यवस्था में सभी का इनपुट आ रहा है, सभी लोग जो है डिबेट कर रहे हैं, तो आप that is known as republic. तो आज ये आज हमें बताने आए कि हम इंडिया को जो शासन व्यवस्था या राष्ट्र बनने का हम जो है कला सिखाने जा रहे हैं। आप सोच के देखिए कितना हास्यास्पद है, कितना इनपुट है। लेकिन ये व्हाइट मैन बर्डन, जब उन्होंने ये लेक्चर दिया तो जो यूनिवर्सिटी थी ऑक्सफोर्ड की, वहां खड़े होकर तालियां बजी, लोगों की आंखों में आंसू आ गए कि जो सफेद लोग हैं वो अपने जीवन को कितना सेक्रीफाइस कर रहे हैं, कितना वो प्रेशर ले रहे हैं ईश्वर की आज्ञा की वजह से, जो गॉड का जो आदेश ऑर्डर है, और ये काले असभ्य लोगों को एक नया जीवन देने जा रहे हैं। ये तो आगे धन्य हो दादा भाई नौरोजी जैसे लोगों का, जिन्होंने अपना जो, अ, बुक लिखी ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी, उन्होंने बताया कैसे ये जो अंग्रेज हैं ये हमारी सारी संपत्ति का शोषण कर रहे हैं और लंदन उसको जो पहुंचा के चले आ रहे हैं। तो इसका सीधा सा मतलब है कि हमारा समाज जो है वो दो तरीके से देखा जाता है। समाज एक्चुअली में क्या होता है, ये आ, कुछ इस ग्लास पानी है, जैसे इसमें आधा पानी भरा हुआ है, इसके माध्यम से होता है। हम इसको किस रूप में देखते हैं, ये आधा भरा हुआ या आधा खाली है। तो समाज में भिन्नता होना, समाज में जैसे आप अलग जाति के हो, धर्म के हो, रंग रूप आपका अलग है, खान पान अलग है, कोई अलग बोली है, कस्टम्स अलग है, त्योहार अलग है, रीति रिवाज अलग है, ये हमारी पृथकता है। तो कई बार हम इसको ये देखते हैं, यार इंडिया में इतनी डाइवर्सिटी है, इतना अलग है, इतनी पहचाने हैं, तो कभी ये राष्ट्र के रूप में हो ही नहीं सकता। मैं मैं तुमसे बात करूंगा अपनी लैंग्वेज में बात करूंगा, तुम अपनी लैंग्वेज में बात करोगे, ठीक है, तो हम अपने ऊपर सुपीरियर रखेंगे। लेकिन अगर ये डाइवर्सिटी एक राष्ट्र के रूप में सामने आती है तो ये राष्ट्र बहुत ही अद्भुत हो जाता है, बहुत अद्भुत हो जाता है। यानी आप ये समझिए कि इतनी डाइवर्सिटी होने के बावजूद नेशन के जो कॉन्सेप्ट है, यानी राष्ट्र की जो धारणा है, उसके साथ हम जुड़े हुए हैं, उसके साथ हम काम कर रहे हैं।
और यही रीजन है कि जब भारत आजाद हुआ था 1947 में, तो आप पहले तो ये देखिए, ये जो अंग्रेजों का ये जो व्हाइट मैन यानी कि श्वेत आदमी का जो घमंड था, वो घमंड जो है उसने मानने से इनकार कर दिया इसको। उन दिनों जो है वो आसाम के क्षेत्र में, दार्जिलिंग के क्षेत्र में चाय के बागान होते थे और चाय के बागान पे मैक्सिमम जो है वो यूरोपियंस का हिस्सा होता था। जब 1947 में ब्रिटेन ने कहा कि सत्ता जो हस्तांतरित इंडियंस को की जाएगी, भारतीयों को की जाएगी, अभी अपना शासन स्वयं चलाएंगे, तो कुछ अंग्रेजों ने जो है वो घोषणा कर दी, जो है वो एक अनाउंसमेंट कर दिया कि जो है वो आप हमारे नाम पर जो है वो कुछ भी कर, हमारा नाम बदल सकते हो अगर ये इंडियंस जो है वो कुछ साल तक अपना शासन चला के दिखा दें, क्योंकि इंडिया एज अ नेशन कभी था ही नहीं। और उन्होंने कहा शर्त लगा लीजिए कि भारत जो है कुछ दिन के अंदर ब्रिटेन के पैरों पे गिरा होगा, क्योंकि वो शासन चला ही नहीं सकता, वो जानता ही नहीं कि हमारा जो है वो भारत कैसे है। गुजराती बंगाली से लड़ेगा, बंगाली महाराष्ट्री से लड़ेगा, ये आपस में लड़के खत्म हो जाएंगे, कभी ये राष्ट्र के रूप में एक जो है यूनाइट फंक्शन के रूप में काम नहीं करेंगे। और प्रोक्लेम कर दिया गया। और इस प्रोक्लेमेशन का जो अगला चरण आया वो राष्ट्रमंडल यानी कि जो कॉमनवेल्थ था, आप जानते हैं कि आगे चलकर इंडिया कॉमनवेल्थ का हिस्सा बना। कॉमनवेल्थ में जो ये जाल था वो बोला गया कि चलो अभी इंटरनेशनल प्रेशर है, ठीक है, हम इंडिया को थोड़े समय के लिए शासन दे देते हैं कि वो अपना शासन चलाता रहे, और साल दो साल के अंदर क्या होगा, इंडिया में गड़बड़ झाला होगा, आपस में लोग जो है लड़ाई करेंगे, जो सिविल वॉर हो जाएगी, गृह युद्ध हो जाएगा, और कॉमनवेल्थ का मेंबर होने के नाते हम उसको कहेंगे कि हम आपका शासन संभालने में मदद कर रहे हैं। फिर से जो वही वो ब्रिटिश शासन यानी क्राउन जो है वो फिर से रूलिंग करना शुरू कर देगा, महारानी के नाम पे हम शासन चलाते रहेंगे, किसी इंडियन को यहाँ बिठा देंगे और धीरे धीरे अपना काम होता रहेगा। तो कुल मिलाकर उन्होंने तामझाम तो बड़ा अच्छा सेट किया था और उनको पूरा विश्वास था कि इंडिया कभी भी एज अ नेशन यहां पर एस्टेब्लिश नहीं हो सकता। ये बंगाली है, ये उड़िया है, बिहारी है, यूपी का है, गुजराती है, लेकिन ये भारतीय नहीं है। काफी हद तक ऊपर से देखने में ये सही लग रहा था। पर दोस्तों अब सोशल इश्यूज की उस बारे में मैं आपसे बात करने जा रहा हूं जो आपके रोएं खड़े कर देगी। आपको पढ़ाते समय मुझे रोमांच महसूस हो रहा है, क्योंकि मैं अपने देश को, अपनी जो संस्कृति है उसका मैं निरंतर अध्ययन करता रहता हूं, और जहां पर भी मुझे कुछ इसके बारे में पढ़ने को मिलता है मैं उसमें जरूर पढ़ता हूं कि क्या कारण है कि इतनी महान संस्कृति, महान मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैंने कहीं सुना नहीं है, मैंने उसके लिए बहुत अध्ययन किया है, मैंने जो है वो तरह तरह के डॉक्यूमेंट्रीज पढ़ी हैं, मार्क ट्वेन से लेकर जो है सर्वपल्ली राधाकृष्णन से लेकर या विवेकानंद से लेकर या तमाम और विचारक जो हैं उनके बारे में उनसे जब मैंने पढ़ा तो वाकई में मुझे लगा कि मैं उस महान संस्कृति का एक जो है नुमाइंदा हूं, एक उसका हिस्सा हूं जो वाकई में महानतम होने के बावजूद केवल कुछ षड्यंत्रों का शिकार होकर इस पूरी दुनिया से हट गई। अब क्वेश्चन मार्क ये था कि जिस ब्रिटिश शासन ने ये प्रोक्लेम किया था, जिसको जाकर व्हाइट मैन बर्डन बनाया था, और उन्होंने कहा था कुछ भी हो जाए ये भारतीय कुछ साल से ज्यादा जो है अपना शासन नहीं चला पाएंगे, ये कभी एक राष्ट्र के रूप में इकट्ठा नहीं हो पाएंगे।
आज इतने सालों बाद भी हम एक राष्ट्र के रूप में खड़े हैं। न सिर्फ खड़े हैं, जिस राष्ट्र को 1947 में दो हिस्सों में, तीन हिस्सों में बांट दिया गया था, उस समय तो खैर दो ही हिस्से थे, यानी पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान, जिस देश को विभाजन का दंश देखना पड़ा था, जिसके पास पैसे नहीं थे, जिसके पास जीवन प्रत्याशा नहीं थी, जो है एक्सपेक्टेंसी नहीं थी, जिसके 5 लाख लोग सिर्फ जो है वो लाहौर पंजाब बॉर्डर पे, भारत के बॉर्डर पे मार दिए गए हों, जिसके यहां जो है वो लाशों से भरी हुई ट्रेनें आती हों, शरणार्थियों को खिलाने के लिए उसके पास पैसे ना हो, 190 साल की गुलामी से अभी अभी निकला और इतना बड़ा आघात उसको लग गया हो, उस राष्ट्र को तो वाकई में नहीं खड़ा होना चाहिए था। पर क्वेश्चन ये है, इतनी साजिशें, इतना विरोध, इतनी सीमित संसाधन, और आज हम सिर्फ न राष्ट्र के रूप में खड़े हैं। अगर आज आप न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो एक चीज आती होगी कि भारत 21वीं सदी में महाशक्ति बन सकता है, भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है, भारत बहुत तेजी से प्रगति कर सकता है। इन सालों में 1947 से 2020 तक आते आते क्या ऐसा चेंज हो गया कि जिसके बारे में कहा लगाया जाता था कि आप शर्त लगा लीजिए कि आप 6-7 सालों से ज्यादा जो है वो अपना शासन नहीं संभाल पाएंगे, और आज हम शासन संभालने की बात छोड़िए, आज हम उन देशों को मदद करने की हालत में आ गए हैं जिन देशों से हम मदद मांगते थे। आज हमें महाशक्ति कहा जा रहा है। वो अमेरिका जो हमसे कभी बात डायरेक्टली नहीं करता था, 1998 तक हमारे जो है वो परमाणु परीक्षण पे बैन लगाता था, आज उसका राष्ट्रपति भाग भाग के आ रहा है और वो जो है हमारे प्रधानमंत्री के गले में हाथ डालकर जो है वो भारत को अपना सबसे अच्छा दोस्त बना रहा है। सभी जो राष्ट्राध्यक्ष जो पश्चिमी देश हैं वो भारत के साथ अपनी दोस्ती को पूरी दुनिया में दिखाना चाहते हैं। ये परिवर्तन आया कहां से? हम फेल क्यों नहीं हुए? और वही हमारा टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है। आप आश्चर्य करेंगे कि भारत के ही आसपास तमाम अफ्रीकी देश आजाद हुए थे, जो लंबी गुलामी में अंग्रेजों ने इनके ऊपर भी कब्जा किया था, और कुछ ही सालों के अंदर वहां खूनी संघर्ष शुरू हो गया, वहां भयानक तरीके से जो है वो रक्तपात शुरू हुआ, वो पूरी तरीके से फेल कर गए। और नतीजा ये रहा कि या तो वहां पर जो है वो आतंकवादियों ने अपना शासन कर लिया, जैसे सोमालिया का नाम हम लेता हूं, इथियोपिया के अंदर की बात करता हूं, रवांडा की बात करता हूं, सूडान की बात करता हूं, जिम्बाब्वे के अंदर की बात करता हूं, जहां कभी भी ना किसी रूप में जो है वो शासन बुरी तरह से प्रभावित रहा है, जो है बुरी तरीके से हिला डुला, करप्शन हाईएस्ट लेवल पर पहुंच गया, जीवन स्तर बहुत भयानक हो गया, और या तो वहां पर मिलिट्री शासन आता चला गया। भारत में ऐसा क्यों नहीं हुआ? 1947 से पहले भारत और पाकिस्तान एक राष्ट्र के रूप में थे, और इस एक राष्ट्र के रूप में जो है वो महानतम जो है हम कार्य कर रहे थे और हम एक साथ मिलकर लड़ रहे थे। लेकिन 1947 के बाद पाकिस्तान क्यों जो है वहां पर राष्ट्रपति शासन लगा, वहां के जो थे, जो सेना अध्यक्ष उन्होंने शासन किया और आज वो फेल्ड नेशन हो गया। एक साथ शुरू हुई कहानी क्यों उनके लिए खत्म हो गई और क्यों हमारे लिए बनी रही? तो इसके पीछे आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट बात समझ में आएगी वो ये रहेगी कि ऊपर से देखने पर हम अलग-अलग दिखाई पड़ते हैं। कभी ऐसा दिखता है कि शायद भारत के लोग जो हैं वो अलग-अलग पहचानों के साथ हैं, लेकिन वास्तव में जब आप भारतीय संस्कृति के उस रस को, उस सुगंध को महसूस करना शुरू करेंगे तो भारतीय ऊपर से देखने पे तो अलग-अलग हैं, लेकिन अंदर उनको एक सूत्र पिरोता चला जा रहा है, उनको एक सूत्र पिरोता चला जा रहा है। और ये सूत्र जो है वो सूत्र है भारतीय संस्कृति, यानी इंडियन कल्चर का जो फैब्रिक है वो बहुत डीपर है, बहुत गहरा है दोस्तों। इस बात को आप समझिए और इस बात को जो है वो जानने की कोशिश करिए मैं किस टॉपिक के बारे में आपसे बात कर रहा हूं। बहुत ही गहरा जो है वो इसका इनपुट है और आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि किस रूप में जो है वो हमारी संस्कृति ये यहां पर जो है वो अपना इनपुट देती है, राइट। तो अब हम यहां पर जो है इसके आगे बढ़ते हैं और भारतीय संस्कृति के इस फैब्रिक को समझते हैं। मैं इसको और आसान भाषा में कहता हूं। तो सबसे पहली बात तो अपनी संस्कृति पे हमें गर्व होना चाहिए। मैं ये क्वेश्चन करता हूं कि भारतीय संस्कृति पे हमें गर्व क्यों होना चाहिए, क्योंकि यही वो संस्कृति थी, इसका जो मूल तत्व था। मैंने आपको पहली क्लास में बताया था कि जब आंसर राइटिंग पे मैंने आपको आया था तो मैंने कहा था किसी भी समाज के तीन हिस्से होते हैं। एक हिस्सा होता है जिसमें असहिष्णुता होती है, यानी इंटॉलरेंस। अरे तुम बंगाली हो, मैं गुजराती हूं, तो मैं गुजराती हूं तो मैं सुपीरियर मानूंगा, तुम बंगाली हो तुम सुपीरियर मानूंगा, हम दोनों लड़ जाएंगे। मैं तुम्हें बर्दाश्त नहीं कर सकता, तुम मुझे बर्दाश्त नहीं कर सकते, चाहे बोली हो, चाहे धर्म हो, चाहे जाति हो, चाहे क्षेत्र हो, किसी भी रूप में मैं तुम्हें बर्दाश्त नहीं करता हूं। ये इंटॉलरेंस होता है। कई बार भारतीय समाज को जो पश्चिमी मीडिया, पश्चिम के लोग, जो वेस्टर्न लोग हैं, वो इसी रूप में देखते हैं कि इंडियंस अपनी अपनी पहचानों के साथ जुड़े हुए हैं। बेसिकली होता क्या है कि यहां पहचाने जो होती हैं, यानी आइडेंटिटीज, जिसके बारे में मैंने आपसे बात किया था, जो आइडेंटिटीज होती हैं वो बहुत डीपर हो जाती हैं। मैं अपनी आइडेंटिटी को इतनी बार बोलता हूं, इतनी बार दोहराता हूं कि मुझे लगता है कि मेरी आइडेंटिटी से अलग हटकर कोई आइडेंटिटी नहीं है, तो मैं तुम्हारे अस्तित्व को स्वीकार नहीं करूंगा। दूसरा, कल्चर में एक और हिस्सा होता है जिसे हम लोग सहिष्णुता कहते हैं। सहिष्णुता यानी टॉलरेंस।
टॉलरेंस का मतलब क्या हुआ कि भाई आप किसी भी रूप में हो, ठीक है, कुछ भी हो, मैं आपकी पहचानों के साथ, थोड़ा सरकार का भी प्रेशर है, संविधान का भी प्रेशर है, नियम कानून है, मैं आपको आपकी पह-, मैं अपनी पहचान को तो इज्जत दूंगा ही, मैं आपकी पहचान को भी इज्जत दूंगा, मैं आपका विरोध नहीं करूंगा, मैं स्वीकार करूं ना करूं लेकिन मैं आपको विरोध नहीं करूंगा। ये बात बहुत ध्यान रखना, आइदर मैं आपको एक्सेप्ट करूं या ना करूं, I accept you और not, but I will not oppose you at any cost. मैं आपको अपोज नहीं करूंगा, ये बात तय है। आप क्या खाते पीते हो, आप कैसे आते जाते हो, I don't care about that, I don't bother about that. So that is known as सहिष्णुता, और वहां पर जो है चीजें हार्मोनियस बनी रहती हैं। और तीसरा जो होता है वो और डीपर होता है, और गहरा होता है, उसको हम लोग बोलते हैं एक्सेप्टेंस, स्वीकार्यता। बहुत ध्यान से समझना, दसियों किताबें छान मारी हैं, मुझे ये सब टॉपिक्स नहीं मिले उसमें, और मेरे दिमाग में आता था कि क्यों इतनी प्रॉब्लम मेरी कंट्री में बना हुआ है, क्यों रुडियार्ड कपलिंग जो है बोलकर चला आया, फिर भी हम एक राष्ट्र के रूप में बने हुए हैं, क्यों जब ऑस्टिन अपनी बुक लिखते हैं, जब हम हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, our constitution की बुक ऑस्टिन की आप पढ़ोगे तो कहते हैं यही यूरोपियन ने शर्त लगाई थी, देखना सात आठ साल के अंदर भारत हमारे पैरों में गिरा होगा। लेकिन आज वो आश्चर्य करते हैं कि कैसे भारत अपने एक राष्ट्र के रूप में जो खड़ा रह गया और आज दक्षिण एशिया में इतना ताकतवर कैसे बनता चला जा रहा है। तो ये जो स्वीकार्यता है, एक्सेप्टेंस, ये बहुत ही डीपर कॉन्सेप्ट है, इसको ध्यान से समझो। स्वीकार्यता बाय हार्ट, अपने दिल से होती है, यानी मैं यहां पर मानव मूल्यों यानी ह्यूमन वैल्यूज को एक्सेप्ट करता हूं, ह्यूमन वैल्यूज को एक्सेप्ट करता हूं, मानव मूल्यों को, मानव मूल्य मेरे एक्सेप्ट होते हैं। क्या होते हैं ये मानव मूल्य? मानव मूल्य के अंदर सबसे पहले कंपैशन, दया। Why should I have a violence with you? मुझे क्यों तुमसे वायलेंस करना चाहिए, क्यों जो है मुझे नफरत करनी चाहिए, घृणा करनी चाहिए, हिंसा करनी चाहिए? Because my root is compassion. You are a living being, I am a living being, I must love to each other. मुझे सभी से प्यार करना चाहिए, एक दूसरे के प्रति दया भावना रखनी चाहिए, और सिर्फ मनुष्यों से नहीं, प्राणियों से भी, और जो है हमारे पशुओं से भी। यही कारण है जब हमारे संविधान में रखा गया इन चीजों को, तो उसमें पशुओं के प्रति भी जो है उनके अधिकारों को सुरक्षित करने की बात की गई। दया हो गया। दूसरा, हमारे पास क्षमा होनी चाहिए, forgiveness. If you commit some mistake, we are the humans, we are not program person, हम कोई जो है वो प्रोग्राम नहीं है, तो मैं तुम्हारी उन गलतियों को क्षमा कर दूं, और जब क्षमा कर दूंगा, जब दया होगी तभी तो मैं उसको क्षमा कर पाऊंगा, जब फॉरगिवनेस होगा तो फिर मेरे लिए जो हायर जो है ह्यूमन वैल्यूज वो एक्सेप्टेंस होगी। आप इसको बात समझते जाना, ये जीएस पेपर फोर में हमें पढ़ना है, एथिक्स के पेपर में फिर से वही बातें हमारे सामने आएंगी, तो मेरी ये सारी चीजें आपस में गुथी हुई होती हैं, इंटरलिंक्ड होती हैं। तो मेरे पास दया होनी चाहिए, क्षमा होनी चाहिए, मैं अपने अधिकारों और कर्तव्यों के बीच में एक सामंजस्य मेरे पास होना चाहिए, अधिकार एवं कर्तव्य, राइट्स एंड ड्यूटीज।
Not only rights, duties also. The duties to protect my environment, मुझे अपने पर्यावरण की रक्षा करनी, टू प्रोटेक्ट द एनिमल्स, मुझे जो है वो पशुओं की रक्षा करनी है, टू प्रोटेक्ट माय मॉन्यूमेंट्स, मुझे उनकी रक्षा करनी है। I must aware the talk, behave scientifically, मुझे जो है वो कुछ ऐसा बात नहीं करना है भाई झाड़ू फूक, झाड़ फूक कर लो, टोना टोटका कर लो, जो है इंसान की खोपड़ी के ऊपर नींबू फिरा दो तो देखो उसका जो है वशीकरण हो जाएगा। ये सब हमारे जो है वो एक साइंटिफिक समाज में नहीं होता ये सारी चीजें। तो मेरी ड्यूटी है कि मैं अगर व्हाट्सएप में पोस्ट भी कर रहा हूं, जैसे कई बार पोस्ट आता है कि इसको जो है दस लोगों को भेजो नहीं तो तुम्हारे ये हो जाएगा वो हो जाएगा। What the hell you are doing, क्या कर रहे हो आप? Do ever ask कि इसका जो है वो बेस कहाँ है? अगर आप इसको नहीं भेजोगे, सौ लोगों को नहीं फॉरवर्ड करोगे तो ये अनिष्ट हो जाएगा। आपने भी ये सुना होगा, आपके कहीं ना कहीं व्हाट्सएप में ये मैसेज आया होगा। सो, जो पर्सन उसको सेंड करा या जिस पर्सन ने उसको सेंड किया, वो पूरी एक चेन है। वो हो सकता है कि हजारों लाखों लोगों ने किया, कुछ लोगों ने डर के मारे, कुछ लोगों ने अंधविश्वास के मारे। But if you are unable to ask scientific question, अगर आप वैज्ञानिक क्वेश्चन पूछने से डरते हैं या पूछ नहीं सकते, केवल आस्था और अंधविश्वास पर टिके हुए हैं, तो आप कभी भी एक साइंटिफिक यानी वैज्ञानिक समाज का निर्माण नहीं कर सकते। इसका मतलब है आप अपने मूल कर्तव्य जो फंडामेंटल ड्यूटीज है उनको आप डिनाई कर रहे हो। आपको अपने बच्चों को पढ़ाने, उनकी अच्छी शिक्षा पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। यानी आपके समाज में माता पिता, पेरेंट्स की जिम्मेदारी हो कि मेरा बच्चा अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके। अगर वो शिक्षा के लिए जा रहा है, टीचर उससे कुछ कह रहा है, तो आप ऐसा नहीं करोगे पूरा परिवार टीचर से लड़ने पहुंच जाता, तेरी ऐसी की तैसी मेरे बच्चे को कैसे बोल दिया, कोई बात नहीं है, इसको हम दुकान पे बिठा लेंगे, नहीं पढ़ेगा तो कोई बात नहीं है। So what are you doing? दुकान पे तो बैठ जाएगा, लेकिन जो उसको नॉलेज चाहिए, जो उसके पास अपनी अपनी एक तर्क, एक विज्ञान, जो उसके सोच होनी चाहिए कि आपकी एक दिन साय से निकलेगा तो वो क्या नया कर पाएगा। So this is the thing. तो इसको हम लोग एक्सेप्टेंस यानी स्वीकार्यता बोलते हैं। दोस्तों ये इतना डीपर कॉन्सेप्ट है, इतना डीपर कॉन्सेप्ट है। हमारी संस्कृति का जो कोर था ना, ये जो कोर था वो यही था। जितने डॉक्यूमेंट्स मैं पढ़ता हूं वो कहता है वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम। ये हमारी भारतीय संस्कृति की बात मैं आपको कर रहा हूं। वसुधैव का मतलब होता है संपूर्ण विश्व, ऑल ओवर द वर्ल्ड. कुटुंबकम, कुटुंब का वर्ड आया मतलब परिवार, family. The whole world is our family. इसको बोलते हैं स्वीकार्यता। दुनिया में कोई धर्म हो, कोई नस्ल हो, रेसेस हो, क्षेत्र हो, भाषा हो, संस्कृति हो, कुछ भी हो, वसुधैव कुटुंबकम। This was the first acceptance phenomenon, first acceptance in writing. That was the core of our Indian culture. यही हमारे भारतीय समाज का मूल तत्व था, वसुधैव कुटुंबकम। आगे जाते हैं और कहते हैं सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। यानी सभी सुखी हो, सभी निरोगी हो, सभी जो है वो आगे बढ़े और सभी के दुख दूर हो। तो व्हेन वी टॉक अबाउट, जब हम आज अपने प्रियम्बल को पढ़ते हैं तो हम कहते हैं we the people of India.
हम भारत के लोग, और हम कहते थे सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया। मुझे आप ये बताइए, कंपैशन और फॉरगिवनेस का इससे बेहतरीन एग्जाम्पल क्या होगा? सभी सुखी हों, सभी निरोगी हों, हम जिसको प्यार करते हैं उसी को तो आशीर्वाद देते हैं। तो यहाँ पर हम पूरे विश्व को आशीर्वाद दे रहे हैं, बोले इस, इस ब्रह्मांड में जितने भी लोग हों सभी सुखी हों, सभी निरोगी हों, सभी जो है उनके दुख दूर हों। So that was the acceptance was the core value of our Indian culture. ये हमारी इंडियन कल्चर का ये कोर वैल्यू हुआ करती थी स्वीकार्यता। And that was the basic fundamental of Indian society. भारतीय समाज का यही वो मूलभूत अधिकार था, यही वो नींव थी जिसको ये ब्रिटिशर्स या जो पश्चिमी ताकतें थी वो कभी समझ नहीं पाई। उनको बाहर बाहर दिखाई पड़ा, देखो वो वाली दीवार जो है वो बंगालियों की है, वो गुजरातियों की है, वो बिहारियों की है, वो जो है वो महाराष्ट्रियों की है। लेकिन उन्हें यह नहीं दिखाई पड़ा ये जो नींव है वो भारतीय संस्कृति की है। और भारतीय संस्कृति का जो मूल तत्व है, जो उसका सीमेंट है, वो जो कहते हैं ना बांगर सीमेंट, मजबूत भी टिकाऊ भी, तो वो जो सीमेंट है वो एक्सेप्टेंस थी हमारी, स्वीकार्यता थी हमारी, हम उसको एक्सेप्ट कर रहे थे, राइट। तो अब हम जब उसको एक्सेप्ट कर रहे थे तो हमारे सामने जो है वो यही चीज निकल कर आई, इसने हमारी कोर वैल्यू को बनाकर रखा।